दोस्तों स्वागत है आप लोगों का SHIVKRUPA CLASSES पर। मैं महेश कुमार वर्मा आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों ये वीडियो हमारा UPSSSSC VDO RE-EXAM का टेस्ट सीरीज नंबर फोर है, जिसमें हम लोग सामान्य ज्ञान यानी जीके के महत्वपूर्ण प्रश्नों को टेस्ट सीरीज के जरिए सॉल्व करेंगे और देखेंगे कि यहाँ से हमारे कितने क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं। दोस्तों ये सारे टेस्ट सीरीज हमारे आपके UPSSSSC VDO RE-EXAM के सिलेबस के पूरी तरह रिकॉर्डिंग बनाए जा रहे हैं। तो दोस्तों आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें, क्वेश्चन कम सही होने पर पुनः इनका रिवीजन करें ताकि होने वाली UPSSSC VDO RE-EXAM परीक्षा के लिए आप लोग पूर्ण रूप से प्रिपेयर रहें। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग क्वेश्चन नंबर एक को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों हमारा क्वेश्चन है, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? दोस्तों संविधान सभा के दो अध्यक्ष हैं, एक अस्थायी अध्यक्ष हैं और एक अस्थायी अध्यक्ष हैं। थोड़ा हम लोग इसके बारे में बेसिक बात पहले कर लेते हैं। संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन 9 दिसंबर 1946 ईस्वी को संसद भवन के केंद्रीय कक्ष में प्रारंभ हुआ। उसी दिन, उसी ही दिन दोस्तों डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया, यानी हमारा आंसर होगा यहाँ पे विकल्प नंबर डी। 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई थी संसद भवन के केंद्रीय कक्ष में, जिसमें सच्चिदानंद सिन्हा को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। दूसरा क्वेश्चन दोस्तों कि अस्थायी अध्यक्ष पूछा जाए तो अस्थायी अध्यक्ष कौन है दोस्तों? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। इन्हें दोस्तों 11 दिसंबर 1946 को जब संविधान सभा की दूसरी बैठक हुई थी उसके तीसरे दिन संसद भवन के केंद्रीय कक्ष में ही उसी दिन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। तीन क्वेश्चन टोटल बनते हैं दोस्तों, दो ये हमारे हो गए। और उसी के तीसरे दिन फिर दोस्तों यानी 11 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा में अपना उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया था, जो 22 जुलाई, जुलाई 1947 को संविधान सभा में मान्य कर लिया गया था। फिर से रिवीजन करेंगे दोस्तों, तीनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष हैं डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, अस्थायी अध्यक्ष की बात करें तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, और संविधान सभा में जो उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया वो पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर तीन को, क्वेश्चन नंबर दो को, सॉरी दोस्तों। क्वेश्चन है संविधान सभा में प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। हमें प्रारूप समिति के अध्यक्ष बताएं दोस्तों। समितियों से संबंधित क्वेश्चन दोस्तों आपके एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। तो दोस्तों संविधान सभा में विभिन्न प्रकार की समितियों का गठन किया गया था। यह हमारा क्वेश्चन दोस्तों प्रारूप समिति का है। पहले हम लोग इसका आंसर कर लेते हैं, फिर अन्य समितियों के बारे में बात करेंगे। ये नंबर है पंडित जवाहरलाल नेहरू, बी है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, सी है वल्लभ भाई पटेल और डी नंबर है राजेंद्र प्रसाद। तो इनमें से हमारा आंसर होगा दोस्तों संविधान सभा में प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, यानी विकल्प नंबर बी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। संविधान सभा में प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। और देखेंगे दोस्तों, संघ संघ संविधान समिति एवं संघ शक्ति समिति, संघ संविधान समिति एवं संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। उसके बाद दोस्तों वल्लभ भाई पटेल के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो दोस्तों मूल अधिकार एवं अल्पसंख्यक समिति, मूल अधिकार एवं अल्पसंख्यक समिति के अध्यक्ष थे वल्लभ भाई पटेल। यहाँ से तीन क्वेश्चन बने दोस्तों। प्रारूप समिति के अध्यक्ष हैं doctor B R Ambedkar, Jawaharlal Nehru हैं संविधान समिति एवं संघ शक्ति समिति और मूल अधिकार एवं अल्पसंख्यक समिति के अध्यक्ष थे वल्लभ भाई पटेल। और भी समितियां इंपॉर्टेंट दोस्तों, उस पर भी बात कर लेते हैं हम लोग। कार्य संचालन समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का है, जो विकल्प नंबर डी दिया गया है। इन ये थे दोस्तों कार्य संचालन समिति के अध्यक्ष। चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर तीन है हमारा दोस्तों। क्वेश्चन है, संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया? हम लोग इसके बारे में चर्चा कर ही चुके हैं दोस्तों कि 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा प्रस्तुत किया गया था, जो कि 22 जुलाई 1947 को संविधान सभा के द्वारा इस उद्देश्य प्रस्ताव को मान्य कर लिया गया था। तो हमारा आंसर होगा दोस्तों विकल्प नंबर डी। नेक्स्ट देखेंगे फोर नंबर क्वेश्चन, दल बदल से संबंधित प्रावधान कौन सी अनुसूची में दिया गया है, ये पूछा जा रहा है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बार बार पूछा गया है। दल बदल से संबंधित प्रावधान संविधान सभा की कौन सी अनुसूची में है? तो दसवीं अनुसूची में, यानी विकल्प नंबर डी यहाँ पे हमारा आंसर होगा। दल बदल से संबंधित प्रावधान संविधान सभा की दसवीं अनुसूची में दिया गया है। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों फाइव नंबर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। भारतीय संविधान में नागरिकों के मूल अधिकारों का वर्णन है, ये हमारा क्वेश्चन दोस्तों। थोड़ा इसके बारे में हम लोग विस्तार से बात करेंगे क्योंकि मूल अधिकार से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। तो दोस्तों भारतीय संविधान के भाग तीन में, भारतीय संविधान के भाग तीन में मूल अधिकारों का वर्णन है। कौन से भाग में? तीन, भाग नंबर तीन में, ये आप ध्यान दीजिएगा। भाग नंबर एक में है संघ एवं राज्य क्षेत्र, यानी एक नंबर आर्टिकल एक से लेकर आर्टिकल चार तक। भाग दो में है दोस्तों नागरिकता यानी सिटीजनशिप, आर्टिकल फाइव से लेकर आर्टिकल अलेवन तक। और दोस्तों भाग तीन आर्टिकल ट्वेल्व से लेकर आर्टिकल थर्टी फाइव तक भारत भारतीय संविधान में नागरिकों के मूल अधिकारों का वर्णन है। तो आर्टिकल ट्वेल्व से लेकर आर्टिकल थर्टी फाइव सबसे पहले अपना आंसर टिक करेंगे, विकल्प नंबर ये हमारा आंसर हो रहा। अब थोड़ा इसके बारे में बात करेंगे दोस्तों।
भारत के संविधान के भाग तीन तथा अनुच्छेद बारह से पैंतीस में मूल अधिकारों का प्रावधान है। भारतीय संविधान में नागरिकों को प्रारंभ में यानी मौलिक संविधान में सात मौलिक अधिकार दिए गए थे, आप लोग इस पर पढ़े भी होंगे। लेकिन चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा संपत्ति को अधिकार जो कि आर्टिकल 30 में था, इसे यहाँ से हटाकर आर्टिकल 30 हंड्रेड थ्री हंड्रेड का में एक विधिक अधिकार बना दिया गया। तो टोटल मूल अधिकारों की संख्या छः रह गई है। अब कौन कौन से हैं दोस्तों, उनके बारे में भी हम लोग यहाँ थोड़ा सा चर्चा करेंगे। तो 12 से 35 है दोस्तों, जिसमें 12 और 13 में राज्य की परिभाषा दी गई है, उनसे संबंधित कार्य दिए गए हैं। चौदह से हमारा दोस्तों मूल अधिकार शुरू होता है। सबसे पहला अधिकार है दोस्तों छः में पहला समानता का अधिकार, जो आर्टिकल चौदह से लेकर आर्टिकल अट्ठारह तक है। दूसरा हमारा है दोस्तों स्वतंत्रता का अधिकार, जो आर्टिकल 19 से लेकर आर्टिकल 22 तक है। तीसरा हमारा है दोस्तों शोषण के विरुद्ध अधिकार, जो आर्टिकल तेईस से लेकर आर्टिकल 24 यानी तेईस और चौबीस में है। और उसके बाद है दोस्तों चौथा हमारा जो अधिकार मूल अधिकार, वह धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, जो आर्टिकल 25 से लेकर आर्टिकल 28 तक है। उसके बाद है दोस्तों पांचवा हमारा मूल अधिकार संस्कृति तथा शिक्षा संबंधी अधिकार, जो आर्टिकल उनतीस से लेकर आर्टिकल 30 तक है। और लास्ट है दोस्तों छठवां नंबर हमारा मूल अधिकार संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जो आर्टिकल 32 में है। दोस्तों डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संवैधानिक उपकार उप, उप, संवैधानिक उपचारों के अधिकार को जो आर्टिकल 32 में है, इसे संविधान की आत्मा कहा है। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर छः को। वर्तमान में भारतीय नागरिकों को कितने मूल अधिकार प्राप्त है दोस्तों, हम लोग पढ़ ही चुके हैं। तो वर्तमान में भारतीय नागरिकों को टोटल छह अधिकार रह गए हैं, एक निकाला ही गया आर्टिकल थर्टी संपत्ति का अधिकार, जो अब एक विधिक अधिकार है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन, वर्तमान में संविधान में मूल कर्तव्य, अब मूल कर्तव्य आ गया दोस्तों। तो आर्टिकल बारह से पैंतीस तक क्या है दोस्तों, भाग तीन में मूल अधिकार, और उसके बाद आर्टिकल छत्तीस से लेकर आर्टिकल इक्यावन तक, छत्तीस से इक्यावन तक डीपीएसपी है, direct direct principle of state policy, यानी राज्य के नीति निर्देशक तत्व दिए गए हैं। तो ये छत्तीस से इक्यावन तक है। और वहीं पर दोस्तों इक्यावन का में मूल कर्तव्य दिए गए हैं, जो प्रारंभ में दस थे, अब ग्यारह हो गए हैं, इक्यावन का में है। और ये दोस्तों स्वर्ण सिंह की समिति की सिफारिश पर लागू की गई है। स्वर्ण सिंह की समिति की सिफारिश पर इक्यावन का में मूल कर्तव्य है। प्रारंभ में दस थे, वर्तमान में ग्यारह हो गए हैं, यानी हमारा आंसर होगा विकल्प नंबर ये।
नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों आठ नंबर क्वेश्चन, जहां चर्चा की जरूरत होगी दोस्तों हम लोग पूरी चर्चा करेंगे और जहां चर्चा की जरूरत नहीं होगी वहां हम लोग क्वेश्चन करेंगे, आंसर करेंगे, तुरंत आगे बढ़ेंगे। पूछा जा रहा है दोस्तों संसद के संयुक्त अधिवेशन को कौन बुलाता है? अलेवन नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, एट नंबर क्वेश्चन सॉरी, संसद के संयुक्त अधिवेशन को कौन बुलाता है? यहाँ से थोड़ा कंफ्यूजन है दोस्तों, तीन क्वेश्चन बनते हैं, तीनों पे हम लोग बात करेंगे। दोस्तों संसद के संयुक्त अधिवेशन को राष्ट्रपति बुलाते हैं, जिसमें लोकसभा और राज्यसभा होते हैं। संसद के संयुक्त अधिवेशन को राष्ट्रपति बुलाते हैं और संसद के संयुक्त अधिवेशन को संबोधित भी राष्ट्रपति ही करते हैं। यानी अधिवेशन बुलाना, अधिवेशन को संबोधित करना, वह संसद का जो निचला सदन है यानी लोकसभा, उसको भंग करने या विघटित करने का अधिकार भी राष्ट्रपति के पास है। यानी यहाँ से तीन क्वेश्चन यहाँ से एक तरफ बनेंगे दोस्तों कि संसद के संयुक्त अधिवेशन को बुलाते भी राष्ट्रपति हैं, संबोधित भी राष्ट्रपति करते हैं और संसद का जो निचला सदन है, निम्न सदन यानी लोकसभा, उसको भंग या विघटित करने का अधिकार भी राष्ट्रपति के पास है। लेकिन दोस्तों संसद के जो संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता की जाएगी वो लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा की जाती है, यानी अध्यक्षता लोकसभा करेगा, बाकी बुलाएगा राष्ट्रपति, संबोधित भी राष्ट्रपति ही करेंगे और लोकसभा के लोकसभा को विघटित भी राष्ट्रपति ही करेंगे। आप लोग ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। तो ये हमारा आंसर कौन होगा? बुलाना दिया गया है तो बुलाना राष्ट्रपति होगा, यानी विकल्प नंबर ये। नेक्स्ट देखेंगे नाइन नंबर क्वेश्चन, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति कौन करता है? नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक दिया गया है दोस्तों, तो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति कौन करता है? भारत के राष्ट्रपति, यानी विकल्प नंबर बी हमारा यहाँ पे हमारा आंसर होगा। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी सीएजी की नियुक्ति राष्ट्र राष्ट्रपति, सॉरी दोस्तों गृहमंत्री लगा दिए हैं, राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे दस नंबर क्वेश्चन, राज्य का राज्यपाल किसके प्रति उत्तरदायी होता है? ये पूछा गया दोस्तों दस नंबर क्वेश्चन में। तो राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। और राज्यपाल का दोस्तों शासन का कार्यकाल निर्धारित नहीं हुआ, निर्धारित नहीं है संविधान में। राष्ट्रपति के विश्वास या प्रसाद पर्यंत तक दोस्तों राज्यपाल अपना पद धारण कर सकते हैं, राष्ट्रपति जब चाहे उन्हें अपने पद से हटा सकता है। तो दोस्तों अब नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति ही करता है। राष्ट्रपति नियुक्ति करता है, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत तक ये पद धारण करते हैं राज्यपाल, जब चाहे राष्ट्रपति इनको हटा भी सकता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों ग्यारह नंबर क्वेश्चन। सब्सक्राइब करें दोस्तों हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। दोस्तों हमारे चैनल को लाइक व शेयर जरूर करें। नेक्स्ट देखेंगे ग्यारह नंबर क्वेश्चन, राज्य का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? विधि अधिकारी दिया गया दोस्तों राज्य का, यानी एडवोकेट जनरल राज्य का, तो कौन होता है दोस्तों? ये नंबर है महान्यायवादी, बी नंबर है उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, और सी नंबर है महाधिवक्ता, डी नंबर है भारत का मुख्य न्यायाधीश। तो राज्य का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है दोस्तों? महाधिवक्ता होता है ना, विकल्प नंबर सी। वहीं पर अगर सेंटर का पूछा जाए तब महान्यायवादी होगा, विकल्प नंबर ई आपका आंसर होगा। अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया महान्यायवादी, केंद्र का प्रमुख विधि अधिकारी या प्रथम विधि अधिकारी, और राज्य का प्रथम विधि अधिकारी महाधिवक्ता। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर बारह। बारह नंबर क्वेश्चन हमारा है, संविधान सभा की स्थापना कब हुई? तो हम लोग पढ़ ही चुके हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर एक में ही इसकी चर्चा कर चुके हैं। संविधान सभा की स्थापना या प्रथम बैठक हुई थी नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। यहाँ से क्वेश्चन और बनते हैं दोस्तों, अगर अंतिम बैठक पूछी जाए, संविधान सभा की अंतिम बैठक कब हुई थी, यानी जिस दिन संविधान को पारित या मान कर लिया गया था, तो है दोस्तों छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास। आप लोगों ने प्रस्तावना में भी लास्ट में देखा होगा, लाइन लिखा हुआ, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हम लोग संविधान सभा को आत्मनिर्मित एवं आत्मप्रेरित करते हैं। तो हमारा आंसर होगा दोस्तों विकल्प नंबर बी नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर तेरह को। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है दोस्तों हमारा, भारत में किस प्रकार की दलीय व्यवस्था है? भारत में किस प्रकार की दलीय व्यवस्था, थोड़ा आप लोग भी लगाने की कोशिश करें दोस्तों। तो दलीय व्यवस्था के बारे में बात करें तो आप लोग जानते हैं दोस्तों भारत में बहुत सारी दलें हैं। आप ले सकते हैं दोस्तों, हमारे यहाँ सपा चल रहा है, बसपा चल रहा है, कांग्रेस चल रहा है, बीजेपी चल रहा है, मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी चल रहा है, तेलुगु देशम पार्टी चल रही है, उसके बाद तृणमूल कांग्रेस चल रहा है दोस्तों, राजद चल रहा है, राष्ट्रीय जनता दल यूनाइटेड, जदयू जनता दल यूनाइटेड, राष्ट्रीय जनता दल, उसके बाद तो बहुत सारी पार्टियां हैं। तो हमारे यहाँ कौन सी पार्टी है? बहुदलीय व्यवस्था है, यानी विकल्प नंबर डी हमारा आंसर होगा। भारत में किस प्रकार की दलीय व्यवस्था है? बहुदलीय व्यवस्था है। नेक्स्ट देखेंगे फोर्टीन नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन पंचायती राज संस्था नहीं है? तो आप लोगों ने दोस्तों बलवंत राय मेहता समिति पढ़ी लिए हैं, जिन्होंने दोस्तों त्रिस्तरीय पंचायत समिति का दोस्तों अनुमोदन किया था, सिफारिश की थी, जो लागू भी हो गया, जिसमें हमारे यहाँ ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत जो ब्लॉक है और यहाँ जिला पंचायत, तो कट किया जाएगा दोस्तों परिषद, यानी विकल्प नंबर डी हमारा आंसर होगा। नहीं बताने थे दोस्तों तो नहीं हमारा बनेगा विकल्प नंबर बी। बाकी ग्राम पंचायत या ग्राम सभा, क्षेत्र पंचायत और जिला परिषद हमारे यहाँ चल ही रहे हैं। नहीं देखेंगे दोस्तों फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन। दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है और इस सीरीज का लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है दोस्तों सरकारिया आयोग, आप लोग बार बार पढ़े होंगे दोस्तों, सरकारी आयोग संबंधित है किससे हमें बताना है। यह नदी जल विवाद से, बी कर सुधार से, सी केंद्र संबंधों से, डी है उपर्युक्त में से कौन नहीं। तो हमारा आंसर क्या होगा दोस्तों? सरकारी आयोग संबंधित है केंद्र राज्य संबंधों से, यानी विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। इस तरह दोस्तों हम लोगों ने फिफ्टीन महत्वपूर्ण सामान्य ज्ञान के क्वेश्चनों पे दोस्तों चर्चा की है। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने इसे सॉल्व भी किया होगा और देखे होंगे कि यहाँ से हमारे कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES को सब्सक्राइब करें, चैनल को शेयर व लाइक जरूर करें। तो मिलते हैं दोस्तों हम अपने अगले टेस्ट सीरीज के साथ। Thanks for watching.